नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है 5 अप्रैल और Madhya Pradesh के डेली current affair में आज हम 4 अप्रैल से लेकर 5 अप्रैल तक जितने भी इंपॉर्टेंट current affair होंगे उन पर डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। और देखिए, काफ़ी लोगों ने रिक्वेस्ट करी है कि सर डेली लेक्चर आना चाहिए Madhya Pradesh current affair का, तो आज से मैं कोशिश करूंगा कि आपका Madhya Pradesh current affairs का लेक्चर डेली आए, ठीक है। ये स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, 27 से 29 मार्च 2023 को न्यू दिल्ली में हुए आठवें स्मार्ट सिटी इंडिया 2023 एक्सपो में कुल 16 कैटेगरी में से Madhya Pradesh की स्मार्ट सिटीज को कितने अवार्ड मिले हैं? तो 7 अवार्ड मिले हैं, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए याद रखिएगा, आठवां स्मार्ट सिटी इंडिया 2023 एक्सपो का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो ये न्यू दिल्ली में किया गया। कब से कब तक? तो ये 27 मार्च से लेकर 29 मार्च तक किया गया। इसमें कुल 16 कैटेगरी में से हमारे Madhya Pradesh की स्मार्ट सिटीज को 7 अवार्ड मिले हैं। तो देखिए, 27 से 29 मार्च 2023 को न्यू दिल्ली में हुए आठवें स्मार्ट सिटी इंडिया 2023 एक्सपो में कुल 16 कैटेगरी में से Madhya Pradesh की स्मार्ट सिटीज को 7 कैटेगरी में अवार्ड मिले हैं। और राज्य के नगरीय प्रशासन और विकास आयुक्त भरत यादव ने बताया है कि स्मार्ट सिटी इंदौर और जबलपुर को दो-दो और भोपाल, सागर एवं उज्जैन को एक-एक अवार्ड मिला है। स्मार्ट सिटी इंदौर को बेस्ट स्टार्टअप और best water management category, Jabalpur को गवर्नेंस एवं इकोनॉमी और बेस्ट सिटी लीडर यानी बेस्ट स्मार्ट सिटी सीईओ का भी कैटेगरी में अवार्ड मिला है। और इसी तरह स्मार्ट सिटी भोपाल को स्मार्ट पार्किंग कैटेगरी, सागर को क्लीन सिटी कैटेगरी और उज्जैन को उज्जैन महाकाल महालोक के लिए विशेष अवार्ड प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में किस पर्यटन स्थल में स्थित शिल्पग्राम को स्वदेश दर्शन योजना में सर्वश्रेष्ठ शिल्प हाट या स्मारिका शॉप कैटेगरी में रनर अप के रूप में चयनित किया गया है? तो शिल्पग्राम किस पर्यटन स्थल में स्थित है? तो ये खजुराहो में है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो खजुराहो पर्यटन स्थल में स्थित शिल्पग्राम को स्वदेश दर्शन योजना में सर्वश्रेष्ठ शिल्प हाट स्मारिका शॉप कैटेगरी में रनर अप के रूप में चयनित किया गया है। खजुराहो हमारे Madhya Pradesh के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और देखिए खजुराहो के मंदिर को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में कब शामिल किया गया था? तो ये 1986 में शामिल किया गया था, ठीक है। इसके बाद सांची स्तूप को यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में कब शामिल किया गया था? तो ये 1989 में किया गया था शामिल। और सांची स्तूप हमारे Madhya Pradesh के रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है और भीमबेटका भी हमारे Madhya Pradesh के रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है। और इसको यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल की सूची में कब शामिल किया गया था? 2003 में शामिल किया गया था, ठीक है। और देखिए हमारे Madhya Pradesh में दो वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है, ठीक है। तो वो कौन कौन सी है? एक तो ओरछा है और एक है ग्वालियर। तो ये दो वर्ल्ड हेरिटेज सिटी है हमारे Madhya Pradesh में। तो देखिए 29 मार्च 2023 को Madhya Pradesh की लोक कला और शिल्प के संरक्षण एवं प्रचार प्रसार के उद्देश्य से खजुराहो में निर्मित शिल्प ग्राम को केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय के द्वारा सम्मानित किया गया है। स्वदेश दर्शन योजना में शिल्पग्राम को सर्वश्रेष्ठ शिल्प हाट स्मारिका शॉप कैटेगरी में नरब के रूप में चयनित किया गया है। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय के द्वारा न्यू दिल्ली स्थित होटल अशोक में चिंतन शिविर में केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने अपर प्रबंधक संचालक टूरिज्म बोर्ड विवेक श्रोत्रिय को प्रशस्ति पत्र प्रदान किया है। 28 मार्च 2023 को Madhya Pradesh मंत्री परिषद की बैठक में जल संसाधन विभाग की किस सिंचाई परियोजना को मंजूर किया गया है? तो ये चेंटीखेड़ा वृहद सिंचाई परियोजना जो कि श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है, दूरी सागर मध्यम परियोजना जो कि सतना डिस्ट्रिक्ट में है और बहुती नहर परियोजना जो कि सतना डिस्ट्रिक्ट में है, तीनों को। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, उपरोक्त तीनों। और हमारे Madhya Pradesh में जल संसाधन मंत्री कौन है? तो यह है तुलसी राम जी सिलावट। 28 मार्च 2023 को Madhya Pradesh मंत्री परिषद की बैठक में जल संसाधन विभाग की चेंटीखेड़ा वृहद सिंचाई परियोजना को मंजूर किया गया है और वहीं वृहद परियोजना नियंत्रण मंडल की 119वीं बैठक में दौरी सागर मध्यम परियोजना और बहुती नहर परियोजना का शेष निर्माण कार्यों को मंजूरी प्रदान की गई है। जल संसाधन विभाग की चेटीखेड़ा, दौरी और बहुती नहर परियोजना से Madhya Pradesh में अस्सी हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई क्षमता का निर्माण होगा। बात करें चेटीखेड़ा वृहद सिंचाई परियोजना की, तो श्योपुर जिले में चेटीखेड़ा वृहद सिंचाई परियोजना की अनुमानित लागत पाँच सौ उनचालीस करोड़ रुपए है और योजना के अंतर्गत सड़सठ दशमलव आठ आठ एम सी एम के मिट्टी के बांध निर्माण एवं पाइप नहर का निर्माण किया जाना है और परियोजना से 15,300 हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जा सकेगी। और बात करें हम यहाँ पर दौरी सागर मध्यम परियोजना की, तो सतना में प्रस्तावित दौरी सागर मध्यम परियोजना की अनुमानित लागत कितनी है? तो ये 175 करोड़ रुपए है और परियोजना के अंतर्गत जलाशय निर्माण एवं पाइप नहर प्रणाली का निर्माण किया जाएगा। बात करें बहुती नहर परियोजना की, तो सतना जिले में बहुती नहर परियोजना का शेष निर्माण कार्य किया जाना है और बहुती नहर प्रणाली बाण सागर जलाशय से निकली है, जिससे रीवा एवं सतना जिले के पचहत्तर हजार हेक्टेयर क्षेत्र सिंचित किया जा सकेगा। इस क्वेश्चन है हमारा, देखिए अभी हाल ही में किस देश से लाई गई मादा चीता सासा की मृत्यु हो गई है? तो ये किस देश से लाई गई थी? नामीबिया से लाई गई थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में नामीबिया से लाई गई मादा चीता सासा की मृत्यु हो गई है। नामीबिया से हमारे Madhya Pradesh में कितने चीते लाए गए थे? तो ये आठ चीते लाए गए थे, ठीक है। नामीबिया से हमारे Madhya Pradesh में आठ चीते लाए गए थे और कब लाए गए थे? तो ये सत्रह सितंबर दो हज़ार बाईस को लाए गए थे, ठीक है। नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिन पर लाए गए थे।
और कहाँ पर लाए गए थे? तो ये कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान में लाए गए थे। कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान हमारे Madhya Pradesh के श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है और यहीं से हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने प्रोजेक्ट चीता की शुरुआत करी थी। तो प्रोजेक्ट चीता की शुरुआत कब की गई थी? ये 17 सितंबर 2022 को की गई थी। कहाँ से? कूनो राष्ट्रीय उद्यान से की गई थी। और देखिए 18 फरवरी 18 फरवरी 2023 को हमारे Madhya Pradesh में दक्षिण अफ्रीका से कितने चीते लाए गए थे? तो ये 12 चीते लाए गए थे। तो 12 चीते हमारे Madhya Pradesh में कहाँ से लाए गए थे? तो ये साउथ अफ्रीका से लाए गए थे। कब लाए गए थे? 18 फरवरी 2023 को लाए गए थे। तो कुल हमारे Madhya Pradesh में कितने चीते हो गए थे? तो ये 20 चीते हो गए थे। इसके बाद मादा चीता सासा की मृत्यु हो गई और उसी के बाद दोस्तों अभी हाल ही में एक मादा चीता ने 4 शावकों को जन्म दिया है। तो अब हमारे Madhya Pradesh में चीतों की संख्या कितनी हो गई है? ये 23 हो गई है, ठीक है। और ये 12 चीते भी किस राष्ट्रीय उद्यान में लाए गए थे? तो कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान में लाए गए थे। बात करें कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान की, तो देखिए इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये 1981 में की गई थी। और इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब मिला था? तो ये 2018 में मिला था। बात करें गुयाना की, तो देखिए हमारे Madhya Pradesh में प्रवासी भारतीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो ये इंदौर में किया गया था। कब से कब तक? तो ये 8 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक किया गया था। ये कौन सा प्रवासी भारतीय सम्मेलन था? तो ये 70वां प्रवासी भारतीय सम्मेलन था। इसके मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली थे। डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो ये गुयाना के राष्ट्रपति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण ओडीओपी एक्सपो 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये भोपाल में किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय खाद्य प्रसंस्करण ओडीओपी एक्सपो 2023 का आयोजन भोपाल में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 21 मार्च से 27 मार्च 2023 तक भोपाल में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो ये भारत ने द्वितीय स्थान प्राप्त किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। प्रथम स्थान किस देश ने प्राप्त किया है? तो प्रथम स्थान चाइना ने प्राप्त किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा आईएसएसएफ विश्व कप 2023 का आयोजन कहां पर किया गया? तो ये हमारे Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में किया गया था। इसका आयोजन कब से कब तक किया गया? तो ये 21 मार्च से लेकर 27 मार्च तक किया गया। इसमें हमारा देश एक स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और 5 ब्रॉन्ज मेडल के साथ दूसरे स्थान पर रहा। तो देखिए पहले स्थान पर चाइना रहा है कुल 12 पदक के साथ, दूसरे स्थान पर हमारा भारत रहा है कुल 7 पदक के साथ, जिसमें एक स्वर्ण पदक है और एक सिल्वर मेडल है। और इसमें स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया है? तो ये सरबजोत सिंह जी के द्वारा जीता गया है पुरुषों का 10 मीटर एयर पिस्टल में। और रजत पदक किसने जीता है? वरुण तोमर ने जीता है। ये भी 10 मीटर एयर पिस्टल मिक्स्ड टीम में जीता है। और मनु भाकर ने कांस्य पदक जीता है, ठीक है। महिलाओं का 25 मीटर पिस्टल में कांस्य पदक जीता है। तो याद रखिएगा आईएसएसएफ विश्व कप 2023 में भारत ने कितने पदक जीते हैं? कुल 7 पदक जीते हैं। और देखिए कुछ बात करें हम यहाँ पर हमारे Madhya Pradesh के शूटिंग प्लेयर की, तो सबसे पहले याद रखिएगा हमारे Madhya Pradesh में शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है, तो ये भोपाल में है, ठीक है। हमारे Madhya Pradesh में शूटिंग एकेडमी कहाँ पर है, तो ये भोपाल में है और इसकी स्थापना कब की गई थी, ये 2007 में की गई थी। और Madhya Pradesh शूटिंग प्लेयर में इंपॉर्टेंट नाम याद रखिएगा, एक तो चिंकी यादव का नाम याद रखिएगा। चिंकी यादव शूटिंग से संबंधित है और चिंकी यादव का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। और मनीषा कीर का नाम भी याद रखिएगा, मनीषा कीर भी शूटिंग प्लेयर है और इनका संबंध भी भोपाल से है, ठीक है। देखिए मनीषा कीर को अभी हाल ही में Madhya Pradesh सरकार के द्वारा विक्रम पुरस्कार 2022 से भी सम्मानित किया गया है। तो मनीषा कीर का नाम याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनको अभी हाल ही में विक्रम पुरस्कार भी मिला है और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो भोपाल डिस्ट्रिक्ट से है और ये एक शूटिंग प्लेयर है, ठीक है। और यहाँ पर ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर का नाम भी याद रखिएगा। ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर भी हमारे Madhya Pradesh के शूटिंग प्लेयर है और इनका संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो इनका संबंध खरगोन डिस्ट्रिक्ट से है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और देखिए रुबीना फ्रांसीसी का नाम भी याद रखिएगा। रुबीना फ्रांसीसी भी पैरा शूटिंग प्लेयर है हमारे Madhya Pradesh से और रुबीना फ्रांसीसी का संबंध किस डिस्ट्रिक्ट से है, तो ये जबलपुर डिस्ट्रिक्ट से है। और राही सरनोबत का नाम भी याद रखिएगा, राही सरनोबत भी हमारे Madhya Pradesh की शूटिंग प्लेयर है। तो हमारे Madhya Pradesh की शूटिंग प्लेयर कौन कौन हो गए, तो एक तो चिंकी यादव होगी, एक मनीषा कीर हो गई, एक ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर जी हो गए और एक होगी रुबीना फ्रांसीसी, ठीक है। तो ये चार नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 18 एवं 19 मार्च को देसी हांडी फूड फेस्ट का आयोजन कहाँ पर किया गया, तो ये हमारे Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल में किया गया। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अभी हाल ही में 18 एवं 19 मार्च को देसी हांडी फूड फेस्ट का आयोजन भोपाल में किया गया। तो देखिए Madhya Pradesh की राजधानी भोपाल के बिट्टर मार्केट स्थित दशहरा मैदान में 18 एवं 19 मार्च को देसी हांडी फूड फेस्ट का आयोजन किया गया। ट्राइबल से ट्रेडिशन तक थीम पर होने वाले फूड फेस्ट में कोरकू, गोंड, बैगा, भीली और सहारिया जनजातीय समूह के पारंपरिक फूड के स्टॉल लगे। साथ ही श्री अन्न यानी मोटे अनाज यानी मिलेट्स और देसी चौपाटी के भी कई स्टॉल लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क हमारे Madhya Pradesh के किस जिले में बनाया जाएगा, तो ये धार डिस्ट्रिक्ट में बनाया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और देखिए जो पीतमपुर है वो भी धार डिस्ट्रिक्ट में आता है और भारत का डेट्रॉइट भी किसे कहा जाता है, तो वो पीतमपुर को ही कहा जाता है। तो देखिए Madhya Pradesh के धार जिले में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क बनेगा और केंद्र ने देश के 7 राज्यों में यह पार्क शुरू करने की मंजूरी दी है। इसमें Madhya Pradesh भी शामिल है। इसके शुरू होने पर लोगों को रोजगार मिलेगा। कपड़ा क्षेत्र के लिए केंद्र सरकार की प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव योजना में Madhya Pradesh को सर्वाधिक 3,513 करोड़ रुपए का निवेश प्राप्त हुआ है। और पीएम मित्र पार्क योजना मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड के दृष्टिकोण को पूरा करने के लिए एक उत्कृष्ट अवसर प्रदान करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाकाल लोक की तर्ज पर हनुमान लोक का निर्माण कहाँ पर किया जाएगा, तो ये जामसावली में किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, जामसावली। और जामसावली हमारे Madhya Pradesh के किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट हमारे Madhya Pradesh का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है और यहीं पर है जामसावली। यहाँ पर प्रसिद्ध हनुमान मंदिर है, तो यहाँ पर हनुमान लोक का निर्माण किया जाएगा। सलकनपुर हमारे Madhya Pradesh के सीहोर डिस्ट्रिक्ट में है और सलकनपुर में देवी लोक का निर्माण किया जाएगा और ओरछा में राम लोक का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। और ओरछा किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो ये निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में है। तो सलकनपुर में देवी लोक का निर्माण किया जाएगा, ओरछा में रामलोक का निर्माण किया जाएगा और जामसावली में हनुमान लोक का निर्माण किया जाएगा और उज्जैन में महाकाल लोक है। और देखिए जो निवाड़ी है ये हमारे Madhya Pradesh का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। देखिए उज्जैन का महाकाल लोक दुनिया भर में प्रसिद्ध है और अब इसकी तर्ज पर छिंदवाड़ा का मंदिर बनने जा रहा है। छिंदवाड़ा जिले के सौसर ब्लॉक अंतर्गत स्थित जामसावली मंदिर को उज्जैन के महाकाल मंदिर की तरह बनाया जाएगा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विधानसभा में जामसावली में हनुमान लोक बनाने का संकल्प भी प्रस्तुत किया है। और देखिए कल का हमारा क्वेश्चन था, अभी हाल ही में हमारे Madhya Pradesh के किस पूर्व मुख्य सचिव का निधन हो गया है? तो ये हो गया है श्री आर सी साहनी का। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अभी हाल ही में हमारे Madhya Pradesh के पूर्व मुख्य सचिव श्री आर सी साहनी जी का निधन हो गया है। और ये कौन से नंबर के मुख्य सचिव थे? तो ये 26वें नंबर के मुख्य सचिव थे, ठीक है, याद रखिएगा। हमारे Madhya Pradesh के पहले मुख्य सचिव कौन थे? श्री एच एस कामत थे। हमारे Madhya Pradesh की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो ये श्रीमती निर्मला बूच थी। और अभी हमारे Madhya Pradesh के मुख्य सचिव कौन है? तो ये श्री इकबाल सिंह बैंस है। और राज्य का प्रथम नागरिक सेवक कौन होता है? तो ये मुख्य सचिव होता है। और मुख्य सचिव सीनियर आईएएस अधिकारी होता है। इनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ये मुख्यमंत्री जी के द्वारा की जाती है। और देखिए सारे मुख्य सचिव का नाम पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जितने भी मुख्य सचिव है कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसमें से कौन से हमारे Madhya Pradesh के मुख्य सचिव नहीं रहे हैं, ठीक है। तो कुछ नाम याद रखिएगा आप। अगर हम यहाँ पर देखें तो देखिए पहले मुख्य सचिव कौन थे हमारे Madhya Pradesh के? श्री एच एस कामत थे, ठीक है। और इनका कार्यकाल कब से कब तक था? 1956 से लेकर उन्नीस तक था। और दूसरे मुख्य सचिव कौन थे हमारे Madhya Pradesh के? श्री आर पी नरोन्हा थे। और देखिए इनके नाम पर ही आर सी वी पी नरोन्हा प्रशासन एवं प्रबंधकीय अकादमी भोपाल का नामकरण हुआ है, तो याद रखिएगा। और ये हमारे Madhya Pradesh के कब से कब तक मुख्य सचिव थे? उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ अड़सठ तक थे। और हमारे Madhya Pradesh की पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो ये श्रीमती निर्मला बूच थी, पहली और एकमात्र महिला मुख्य सचिव है। और इनका कार्यकाल कब से कब तक था? उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे तक था। और ये कौन से नंबर के मुख्य सचिव थी हमारे Madhya Pradesh के? अठारहवें नंबर के मुख्य सचिव थी। और अभी हमारे Madhya Pradesh के छब्बीसवें मुख्य सचिव श्री आर सी साहनी जी का निधन हो गया है। तो इनका कार्यकाल कब से कब तक था? 2006 से लेकर 2010 तक था। और 2010 से लेकर 2012 तक हमारे Madhya Pradesh के मुख्य सचिव श्री अवनी वैश्य जी थे। 2012 से लेकर 2013 तक श्री आर परशुराम जी थे। और 2013 से 2016 तक की श्री श्री अंटोनी जेसी डीसा जी थे।
और 2016 से लेकर 2018 तक श्री बसंत प्रताप सिंह जी थे। और अभी हमारे Madhya Pradesh के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो ये श्री बसंत प्रताप सिंह जी है। और 2019 से लेकर 2020 तक श्री सुधीर रंजन मोहंती जी थे। कमलनाथ जी की सरकार में मुख्य सचिव कौन थे? श्री एम गोपाल रेड्डी जी थे, ठीक है। और अभी 33वें मुख्य सचिव कौन है हमारे Madhya Pradesh के? तो ये श्री इकबाल सिंह बैंस जी है। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हाल ही में हमारे Madhya Pradesh के किस पूर्व राज्यपाल का निधन हो गया है? ओम प्रकाश कोहली जी, राम नरेश यादव जी, लालजी टंडन या मंगूभाई पटेल? तो इसका आंसर पूरा डिटेल में दीजिएगा। और देखिए दोस्तों, ये है हमारा Telegram channel target CivilServices, तो इस पर डेली क्विजेस होते हैं, तो आप भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel की लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.